डेलावेयर विश्वविद्यालय के एक प्रोफेसर ने कहा है कि हालांकि अन्य देशों ने यूक्रेन संकट के दौरान रूस में आर्थिक संकट को टालने में मदद की है, यह चीन और भारत है जिन्होंने सबसे अधिक किया है।
रूस के राष्ट्रपति Vladimir पुतिन और भारतीय प्रधानमंत्री।
यूक्रेन पर हमले के बाद अमेरिका और उसके सहयोगी देशों ने रूस पर जिस तरह के कड़े प्रतिबंध लगाए थे, उससे पार पाना आसान नहीं था। लेकिन चीन और भारत ने रूस से ऊर्जा आयात खूब बढ़ाया और इससे रूस को बहुत राहत मिली। लेकिन रूस की लड़ाई यूक्रेन से इस साल भी जारी रहती है तो रूस आर्थिक रूप से बहुत कमजोर होगा। उसे अब हथियारों की जरूरत है। भारत हथियार देगा नहीं। भारत खुद ही हथियारों के लिए रूस पर निर्भर है। रूस को पता है कि भारत उसके तेल से पैसा बना रहा है। जिस तरीके से 1971 में रूस बांग्लादेश को अलग करने में भारत के साथ खुलकर आया था, वैसे भारत यूक्रेन संकट में रूस के साथ नहीं आ रहा है। ऐसे में रूस के चीन की गोद में जाने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। अगर चीन की गोद में रूस गया तो भारत के लिए बहुत मुश्किल स्थिति होगी। लेकिन भारत रूस को चीन की गोद में जाने से रोक भी नहीं सकता है। चीन भारत के खिलाफ जिस तरह से आक्रामक है, उससे यही आशंका घर कर रही है कि रूस को भारत के मामले में वह मजबूर कर सकता है। रूस से भारत आने वाली रक्षा आपूर्ति को भी रुकवा सकता है। ऐसे में भारत के पास दो विकल्प बचेंगे, या तो चीनी दबदबे के मातहत आ जाए या फिर भारत अमेरिकी गोद में जाकर बैठ जाए। भारत के लिए दोनों ही विकल्प स्वतंत्र विदेश नीति के लिहाज से ठीक नहीं है। मुक्तदर खान कहते हैं, रूस अब भी भारत का सबसे बड़ा रक्षा आपूर्तिकर्ता देश है। कमजोर रूस भारत को हथियारों की आपूर्ति नहीं कर सकता है। अगर वह करना भी चाहे तो चीन उसे रोक सकता है। रूस का चीन की गोद में जाना भारत के लिए बड़ा झटका होगा। वर्ल्ड ऑर्डर बदल रहा है। पश्चिम एशिया में चीन जो कुछ भी कर रहा है, उसमें भारत कहीं नहीं है। भारत के साथ रूस केवल अतीत की यादों के भरोसे नहीं रह सकता है। उन्नीस सौ बासठ में चीन ने भारत पर हमला किया, तब सोवियत यूनियन था और उसने तटस्थ रुख अपनाया था। तब चीन और यूएसएसआर की वैसी करीबी भी नहीं थी। अब यूएसएसआर रूस बन चुका है और चीन से उसकी साझेदारी सीमाओं से परे हो गई है। ऐसे में हम अंदाजा लगा सकते हैं कि रूस भारत और चीन की जंग में किसके साथ होगा। बाला वेंकटेश वर्मा रूस में भारत के पूर्व राजदूत हैं। वह वर्तमान में विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन वीआईएफ के फेलो हैं और उन्होंने वीआईएफ की वेबसाइट पर एक लेख लिखा था कि कैसे लोग रूस और चीन की निकटता को अतिशयोक्ति के रूप में देख रहे हैं।
वर्मा ने लिखा है, 2022 में रूस और चीन का व्यापार करीब 30 फीसदी बढ़ा और 190 अरब डॉलर तक पहुंच गया। इसमें रूस का ट्रेड सरप्लस 38 अरब डॉलर है, यानी रूस ने चीन से खरीदा कम है और बेचा ज्यादा है। रूस और चीन का द्विपक्षीय व्यापार भारत और चीन के ट्रेड बास्केट से बिल्कुल अलग है। पिछले साल भारत और चीन के बीच 140 अरब डॉलर का व्यापार हुआ और यह चीन के पक्ष में 100 अरब डॉलर का था, यानी चीन ने भारत में 100 अरब डॉलर का माल ज्यादा बेचा है। 2022 में अमेरिका और ईयू के साथ चीन का व्यापार 1.4 ट्रिलियन डॉलर से ज्यादा का था। यह बहुत आसान है कि चीन और रूस के व्यापार को राजनीतिक महत्व के लिए बढ़ा चढ़ाकर बताएं, लेकिन इसे संदर्भ में देखेंगे तो तस्वीर बिल्कुल अलग है। डी बाला वेंकटेश वर्मा ने लिखा है, रूस और चीन के बीच रणनीतिक साझेदारी को बढ़ा चढ़ाकर देखने के कई जोखिम हैं। जो बढ़ा चढ़ाकर देखते हैं वे हमेशा इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि यह बिल्कुल माकूल वक्त है कि भारत अमेरिका से सामरिक संबंध गहरा करे। इसके बाद अगरमगर वाला तर्क शुरू होता है। लोग सवाल पूछते हैं कि अगर भविष्य में चीन के साथ टकराव में रूस ने भारत की रक्षा आपूर्ति बंद कर दी तो क्या होगा। ऐसे सवालों में भारत की रक्षा जरूरतें पूरी करने की रूसी क्षमता और चीन के दबाव में रूस की ओर से पुरानी नीति से पल्ला झाड़ने की बात भी शामिल की जाती है। ऐसे लोग रूस को छोड़ अमेरिका से संबंध गहरा करने की वकालत करने लगते हैं। इस तरह की वकालत करने वालों के मन में रूस के प्रति पूर्वाग्रह और अमेरिका के प्रति झुकाव साफ झलकता है। बहुध्रुवीय अवसर वाले दौर में इस तरह की बात करना भारत को पुराने एकध्रुवीय और आत्मघाती विकल्पों में धकेलने जैसा है। ऐसे मूल्यांकनों से भारत का भला नहीं होना है। डी बाला वेंकटेश वर्मा ने लिखा है, चीन के लिए यूक्रेन संकट एक सुनहरा मौका है। यूक्रेन युद्ध से रूस कमजोर होगा और अमेरिका यूरोप की सुरक्षा चिंताओं में लंबे समय तक फंसेगा। शी जिनपिंग को पता है कि वह वैश्विक मंच पर अपना साझेदार चुन सकते हैं। शी जिनपिंग का Moscow दौरा रूसी हितों की रक्षा के लिए नहीं था, बल्कि वैश्विक मंच पर पश्चिम से रूस के अलग-थलग होने की आड़ में चीनी हितों के रक्षा के लिए था। अभी की वैश्विक परिस्थिति में चीन अपर हैंड है, लेकिन रूस भी इस बात को अच्छी तरह से समझता है। वेंकटेश वर्मा मानते हैं कि चीन भारत के लिए चुनौती के रूप में कोई आज खड़ा नहीं हुआ है, बल्कि कई दशकों से है।
वर्मा कहते हैं, भारत को रणनीतिक आत्मविश्वास की जरूरत है, न कि निराशा की। चीन को बाकी बड़ी शक्तियों की तरह सुरक्षा खतरे के प्रिज्म में देखना एक गलती होगी। चीन एक खतरा है, लेकिन बाकी देशों से अलग है। यह बहुत अहम है कि हमें अपनी चीन नीति के अमेरिकीकरण से बचना होगा, भले इसमें हमारा हित हो। कुछ लोग कह रहे हैं कि दुनिया एक नए शीत युद्ध की ओर बढ़ रही है, इस बार चीन और अमेरिका के बीच। अमेरिका कह रहा है कि चीन मौजूदा नियमाधारित वैश्विक व्यवस्था को चुनौती देने की कोशिश कर रहा है, जबकि चीन का तर्क है कि उसे दूसरे देशों पर लोकतंत्र के अपने ब्रांड को थोपना बंद करना चाहिए। भारत के लिए यह पता लगाना आसान नहीं है कि वह इन सब में कहाँ फिट बैठता है।